हाँ भाभी वो गाना सुना दो। प्लीज भाभी प्लीज भाभी। हाँ हाँ भाभी। हाँ भाभी।
आप क्या भाभी भाभी कर रहे हैं?
<laughs> अरे भाई उधर मेजोरिटी देखकर मैं भी उसी तरफ हो गया था। <laughs>
दो फरवरी 2022 हिंदी फिल्म के मशहूर अभिनेता रमेश देव हमें छोड़कर चले गए। आज की पीढ़ी इस महान कलाकार के बारे में बहुत कम जानती है। आइए आज उनके संस्मरणों में रमेश देव जी के बारे में कुछ रोचक तथ्य जानते हैं। रमेश देव के पिता के साथ पृथ्वीराज कपूर की दोस्ती के चलते वो बचपन में अक्सर शूटिंग देखने जाते थे। एक दिन रमेश अपने पिता की शूटिंग देखने गए। पृथ्वीराज कपूर खुद उस फिल्म में एक्टिंग कर रहे थे। पृथ्वीराज जी को उस दिन एक लड़के के साथ एक सीन की शूट करनी थी, लेकिन क्योंकि वो लड़का शूटिंग पर मौजूद नहीं था, इसलिए पृथ्वीराज कपूर जी ने रमेश देव से पूछा, क्या तुम ये भूमिका निभा सकते हो? किशोर रमेश का जवाब था, हाँ, मैं ज़रूर इसे कर सकता हूँ, अगर मेरे पापा इजाज़त दे तो। फिर पृथ्वीराज कपूर जी ने रमेश देव के पिताजी से अनुमति लेकर उस लड़के की भूमिका में रमेश जी को ले लिए। मंजर ऐसा था कि पृथ्वीराज कपूर सड़क पर जा रहे हैं, ऐसे में वो एक लड़के से टकरा जाते हैं। पृथ्वीराज जी लड़के से पूछते हैं, क्या तुम देखकर नहीं चल सकते हो? तब वो लड़का जवाब देता है कि मैं ठीक ही जा रहा था सर, लेकिन अचानक आप जैसा एक व्यक्ति मेरे सामने आए तो मैं चौंक गया और लड़खड़ा गया। इस सीक्वेंस को रमेश देव ने बहुत अच्छे तरीके से निभाए थे। परिपक्व उम्र में रमेश देव की फिल्म में आने की कहानी और भी दिलचस्प है। रमेश देव का परिवार चाहता था कि वो सेना में भर्ती हो जाए। कोल्हापुर में रहते समय रमेश को कॉलेज के ही एक लड़की से प्यार हो गया। उस लड़की को इम्प्रेस करने के लिए रमेश ने उन्हें एक दिन एक मराठी फिल्म की शूटिंग दिखाने की पेशकश की। जब लड़की मान गई तो रमेश उस लड़की और अपने कुछ कॉलेज के दोस्तों के साथ शूटिंग स्पॉट पर पहुंच गए। प्रसिद्ध मराठी फिल्म निर्माता निर्देशक दिनकर पाटिल साहब वहां मौजूद थे। इस कॉलेज स्टूडेंट के गिरोह को देख के दिनकर साहब का दिमाग में अचानक ये ख्याल आता है कि आज के शूटिंग सीक्वेंस में जो जूनियर आर्टिस्ट है वो काफ़ी परिपक्व यानी कि मैच्योर्ड है, उनकी तुलना में ये कॉलेज के स्टूडेंट्स इस सीक्वेंस के लिए अधिक उपयुक्त होंगे। उन्होंने रमेश जी को और उनके ग्रुप को ये प्रस्ताव देते हैं, कहने की ज़रूरत नहीं है कि रमेश देव सहित वो पूरे कॉलेज स्टूडेंट के गिरोह को ये प्रस्ताव बहुत अच्छा लगता है। वो इसे स्वीकार कर लेते हैं और दृश्य को खूबसूरती से चित्रित किया जाता है। निर्देशक दिनकर साहब ने प्रत्येक छात्रा को दस रुपये और प्रत्येक छात्र को आठ रुपये का भुगतान किए थे और ग्रुप लीडर होने के नाते रमेश देव के मुंह पर एक बहुत बड़ा डायलॉग भी दिए थे। वही समय से रमेश देव की फिल्मों में अभिनय करने की प्रति रुचि बढ़ी। मराठी नाटक के दुनिया में अपने आप को परिपक्व करने के बाद मराठी फिल्म के दुनिया में वो आए। पहले उन्होंने राज परांजपे के एक फिल्म में बतौर खलनायक की भूमिका निभाए और पहले जीवन में उन्हें खलनायक के रूप में ही ज़्यादा दिखा गया, लेकिन सत्ता जन्माता सोबीती के शूटिंग के दौरान फिल्म निर्माता और नायक के बीच झगड़ा हो गया और रमेश देव को फिल्म का नायक बनने की पेशकश की गई। रमेश जी पहले तो इनकार किए, लेकिन बाद में इस फिल्म के सिनेमाटोग्राफर के रिक्वेस्ट पे वो इस फिल्म में बतौर हीरो काम करने के लिए राज़ी हो गए। रमेश देव की हिंदी सिनेमा में पदार्पण के पीछे की घटना भी काफ़ी दिलचस्प है। रमेश देव तब मराठी फिल्म जगत का एक बड़ा नाम बन चुके थे। वो समांतर में नायक और खलनायक की भूमिका निभा रहे थे। एक दिन शूटिंग के लिए रास्ते में रमेश जी को चाय पीने की इच्छा हुई, इसलिए वो एक चाय के दुकान के बगल में अपना गाड़ी पार्क किए। चाय के ऑर्डर देने के बाद दुकानदार ने उसे एक गंदे प्याले में चाय सर्व किए। रमेश जी ने उस गंदे प्याले में चाय पीने से इनकार कर दिए। तभी दुकान के आसपास के कुछ लोग ने दुकानदार से कहा, अरे भाई, उन्हें एक साफ सुथरा प्याले में चाय दो, ये मराठी फिल्म के जाने माने कलाकार रमेश देव है। जवाब में दुकानदार अपनी ही दुकान में राज कपूर और दिलीप कुमार के लगे दो तस्वीरों की ओर इशारा करते हुए कहा, अरे हीरो तो ये है, ये कहाँ के हीरो है, कार से उतरने से ही कोई हीरो बन जाता है क्या? इस बात से रमेश देव को काफ़ी दुख पहुंचा और फिर उन्होंने फैसला किया कि वो साबित कर देंगे कि उनमें हिंदी फिल्म में काम करने का दम और क्षमता दोनों ही है।
इसके बाद उन्होंने राजश्री प्रोडक्शन से संपर्क किए। राजश्री के बैनर तले ही उनकी पहली हिंदी फिल्म आरती रिलीज़ हुई और इसके बाद रमेश देव हिंदी फिल्म जगत में और पीछे मुड़ के नहीं देखे। अपने आप को वो हिंदी फिल्म जगत के Bollywood के एक जाने माने लेजेंड एक्टर के रूप में स्थापित किए थे।